Welcome to the Examsena YouTube channel सोच जीतने की। आज हम लोग SSC CGL 2023 का यानी 14 जुलाई 2023 को जो पेपर हुआ था, जो पहला शिफ्ट जो हुआ था, उसमें से हम लोग जो है जीके जो है जिसमें 25 क्वेश्चन पूछा गया था, 25 जीके जो आया था, इसमें हम लोग दो पार्ट में वीडियो करेंगे। तो फर्स्ट पार्ट में हम लोग जो है आज 10 वीडियो देखेंगे और सेकंड पार्ट में हम लोग जो है इसे 15 वीडियो जो है 15 क्वेश्चन जो है सॉल्व करेंगे। तो 10 क्वेश्चन जो है पहला पार्ट में देखा जाएगा, नहीं जो वीडियो बना रही है पहला पार्ट है इसमें देखा जाएगा, और सेकंड पार्ट जो है 15 वीडियो सेकंड पार्ट में देखा जाएगा। यानी एक जो है सीजीएल में जो क्वेश्चन आता है वो जो है हर स्टेट की पीएससी जो होता है या हर स्टेट की अलग अलग कमीशन होता है, वो यहाँ से क्वेश्चन को लेता है और उसी के जो है अकॉर्डिंग जो है अपने यहाँ का पेपर सेट करता है। तो आने वाला जो WBPSC जो है पीएससी क्लर्कशिप हो या आने वाला जो फूड एसआई हो पीएससी का, या आने वाला मिसलिनियस हो, ये सारे एग्जाम में ये जो एसएससी का जो जीके जो पूछा गया ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसी के अकॉर्डिंग बनाता है। तो इसी के लिए हम लोग जो है इसको जो है चूज़ किए हैं आज के सेक्शन में। तो चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या बोला है, the length of the badminton court, यानी जहां पर बैडमिंटन खेला जाता है उस मैदान को हम लोग क्या बोलते हैं, उस मैदान को हम लोग बोलते हैं कोर्ट। ठीक है, अब ये जो कोर्ट होता है एक रेक्टेंगल शेप का कोर्ट होता है, रेक्टेंगल शेप का कोर्ट होता है, इस तरह से ये रेक्टेंगल शेप होता है। ठीक है, बीच में क्या होता है, इस कोर्ट को बीच में एक नेट्स के जरिए दो हाफ में डिवाइड कर देते हैं। इसमें क्या होता है, सिंगल प्लेयर भी खेला जाता है और इवन डबल प्लेयर भी खेला जाता है। ठीक है, तो ये जो सिंगल प्लेयर खेला जाता है, तो जो सिंगल प्लेयर खेला जाता है तो जो उसका जो वाइट होता है उसका वाइट जो है थोड़ा सा छोटा होता है, और जो, अ, डबल प्लेयर खेला जाता है उसका वाइट जो है चौड़ा होता है। सिंगल प्लेयर का जो वाइट होता है, यानी सिंगल प्लेयर का जो ये कोर्ट है, कोर्ट का जो चौड़ाई होता है सिंगल प्लेयर का, ये होता है 17 फीट का। यानी अगर इसको मीटर में बोला जाए तो इसको अगर मीटर में बोला जाए तो 5.18 मीटर का होता है। और यहीं अगर इसको डबल प्लेयर में अगर खेला जाएगा, अगर डबल प्लेयर के अंदर में इसको खेला जाएगा तो इसका वाइट जो हो जाएगा ये 20 फीट का हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ये 20 फीट का हो जाएगा। अगर तो अगर हम लोग इसे मीटर में बोलेंगे तो ये हो जाएगा 6.1 मीटर। तो यानी जो चौड़ाई में सिंगल प्लेयर के लिए अलग कोर्ट होता है और, अ, डबल प्लेयर के लिए जो वाइट होता है, यानी इस तरह से इसको हम लोग वाइट बोलते हैं, ये जो है अलग होता है। लेकिन अगर लेन की बात किया जाए तो लेन जो है दोनों के लिए सेम होता है, जो कि इस क्वेश्चन का आंसर भी है। यानी लेन की बात की जाए तो 13.4 मीटर होता है और अगर फीट में बात किया जाए तो ये 44 फीट का होता है। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा है लेन, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा जो है 44 फीट यानी 13.4 मीटर। अब जो है बैडमिंटन पूछा गया है तो बैडमिंटन से रिलेटेड जो है कुछ टर्म याद कर लीजिए जो कि एग्जाम में पूछा है। यानी बैडमिंटन के लेकर इस स्पोर्ट्स में जो कुछ टर्म होता है, जो सबसे इंपॉर्टेंट जो कम है यानी लव, लव होता है स्मैश, ठीक है, नेट, लेट, किल, ठीक है, फॉरहैंड, ये सब जो टर्म है ये सब इस्तेमाल होता है किसके लिए, बैडमिंटन के लिए। अब हम लोग को मालूम है जो 2023 के अंदर में एक अवार्ड मिला जिसका नाम है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। ठीक है, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, जिसका नाम बदलकर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कर दिया गया है। ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड क्या है, इसमें प्राइज दिया गया, यानी दो लोगों को जो प्राइज दिया गया वो भी बैडमिंटन से जुड़े हुए हैं। जिस एक तो का नाम है चिराग शेट्टी और दूसरा का नाम है सात्विक सिराज रैंकी रेड्डी, ठीक है। एक का नाम है सिराज सेट-, चिराग शेट्टी और दूसरे का नाम है सात्विक सिराज रैंकी रेड्डी। सात्विक सिराज, सात्विक सिराज रैंकी रेड्डी, ये दो प्लेयर जो है जिसको जो है ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड मिला गया, जिसका पहला नाम क्या था, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, जिसका नाम बदलकर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कर दिया गया। तो दो प्लेयर को जो है दोनों बैडमिंटन से जो है, अ, बिलोंग करते हैं, एक का नाम है चिराग शेट्टी, दूसरा का नाम है सात्विक सिराज रैंकी रेड्डी। ये दो प्लेयर को क्या किया गया है, खेल, अ, अ, ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दिया गया है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा थर्टीन मोर चार। तो ये इंग्लिश और हिंदी दोनों में क्वेश्चन है, तो यहाँ पर भी देखिए हिंदी में जो है इसका ऑप्शन जो बदल कर दिया गया है, तो दोनों जो है मैंने हिंदी और इंग्लिश में दोनों में यहाँ पर क्वेश्चन सेट किया हूँ। तो लेंथ क्या हो जाएगा बैडमिंटन का थर्टीन पर फोर मीटर। दूसरे क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Who is the administrative head of the Indian audit and accounts department, यानी Indian audit and accounts department है, इसका एडमिनिस्ट्रेटिव हेड कौन है? तो हम लोग को मालूम होना चाहिए इसका एडमिनिस्ट्रेटिव हेड कौन है, तो वो है कैग, यानी कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, ठीक है। तो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल के बारे में जान लेते हैं। ये क्या है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ठीक है, यानी इसका जो है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में इसका जो है मेंशन किया गया। अगर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेंशन किया गया तो आर्टिकल पूछ सकता है, तो आर्टिकल क्या हो जाएगा, एक के बाद में चार लिखेंगे और चार को डबल कर देंगे, यानी 148 जो है ये क्या है, 148 नंबर आर्टिकल के अंदर में, यानी एक सौ अनुच्छेद नंबर 148 के अंदर में कैग का जो है, जो है मेंशन किया गया है। अच्छा, कैग को अपॉइंट कौन करता है, तो कैग का जो अपॉइंटिंग बॉडी है वो है जो है फर्स्ट सिटीजन ऑफ इंडिया, जिसे हम लोग कहते हैं यानी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, जो कि फिलहाल में कौन है, तो द्रौपदी मुर्मू है। अगर इसका रिटायरमेंट की बात किया जाए तो रिटायरमेंट कब होता है, तो 6 नहीं तो 65। अगर उसके अगर जन्म जो है मान लेते हैं ये 55 साल में कोई अगर कैग बना हो तो उसके लिए 6 साल लगेगा, यानी 61 साल में रिटायर हो जाएगा। और अगर कोई 62 साल में अगर कोई जो है कैग बनता है तो वो क्या करेगा, 65 साल में ही, यानी 3 ही साल जो है अपना टर्म पूरा कर पाएगा, 65 साल में रिटायर हो जाएगा। इसलिए या तो 6 साल या तो 65 साल, यानी दोनों में से जो है जिसके लिए जो एप्लीकेबल होगा वो हो जाएगा। तो इसी तरह से अगर हम लोग जो है प्रेजेंट की अगर हम लोग कैग की बात करेंगे तो प्रेजेंट कौन है, तो वो है गिरीश चंद्र मुर्मू। प्रेजेंट की अगर हम बात करेंगे तो कौन है, गिरीश चंद्र मुर्मू। अगर हम फर्स्ट सैक की बात करेंगे तो कौन है, वी नरहरि राव, ठीक है, वीर नरहरि राव, ठीक है। तो इसके आंसर क्या हो जाएगा, एडमिनिस्ट्रेटिव हेड कौन है, तो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल जो है एडमिनिस्ट्रेटिव हेड है किसका, Indian audit and accounts department का। तीसरा नंबर क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, which of the following is the largest pan India scheme to strength health care infrastructure across the country with focus on primary secondary tertiary care service. यानी इन चार ऑप्शन में से जो है सबसे बड़ा जो है कौन ऐसा जो है स्कीम है जो हेल्थ को लेकर सब पूरे इंडिया के अंदर में सबसे बड़ा स्कीम माना जा रहा है, यानी बहुत बड़ा जो है हेल्थ को लेकर इस स्कीम है। इस स्कीम का नाम पूछा है तो इस स्कीम का नाम क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए इसका नाम हो जाएगा पीएम अभिम। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, पीएम का मतलब हो जाएगा प्रधानमंत्री और अभिम का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, Ayushman Bharat health infrastructure mission. ठीक है, ए से हो जाएगा आयुष्मान, बी से हो जाएगा भारत, ए से हो जाएगा हेल्थ, आई से हो जाएगा इंफ्रास्ट्रक्चर, एम से हो जाएगा मिशन। ठीक है, ये स्टार्ट कब हुआ था, तो ये स्टार्ट हुआ था फर्स्ट फेब, यानी जो बजट में जो इसका जो अनाउंस किया गया था फर्स्ट फेब 2021 के अंदर में, जो कि ये जो है मार्च से जो है इंप्लीमेंटेड हुआ था। ये चौंसठ हज़ार करोड़ का इसमें जो है बजट रखा गया था। कितना, चौंसठ हज़ार करोड़ का इसमें जो है बजट रखा गया था। तो ये जो है पैन इंडिया, पूरे इंडिया के अंदर में जो है सबसे बड़ा जो है हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में सबसे बड़ा स्कीम माना जा रहा है। ठीक है, पीएम अभिम के नाम पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम मूव करते हैं। Which of the following festival is associated with the term ties of protection? ठीक है, यानी ये इसमें से कौन ऐसा त्यौहार है जो टाई ऑफ प्रोटेक्शन सबसे जुड़ा हुआ है, यानी टाई का मतलब होता है बांधना और प्रोटेक्शन का मतलब होता है हिफाजत, यानी हिफाजत के लिए बांधता है। तो हम लोग को ये चीज़ याद रखना चाहिए था कि इसमें से कौन है। अगर आप यहाँ पे थोड़ा, तो जब पार्टीशन ऑफ इंडिया हुआ था, जब पार्टीशन ऑफ इंडिया 16 अक्टूबर 2005 को, 16 अक्टूबर 1905 को जब पार्टीशन हुआ था, तब जो है पार्टीशन के बाद में जो बंगाल के अंदर में सब जो है एक दूसरे को क्या करने लगा, रक्षाबंधन की फेस्टिवल जो है मनाने लगा। तो रक्षाबंधन के जो फेस्टिवल है इसका मतलब जो होता है प्रोटेक्शन, यानी जब हिंदू और मुस्लिम को जब बांटने की कोशिश किया गया तो जो है हिंदू मुस्लिम के हाथ के कलाई में और जो मुस्लिम हिंदू के हाथ के कलाई में क्या करने लगा, जो है राखी बांधना शुरू कर दिया। तो रक्षाबंधन को जो त्यौहार है जिसमें राखी बांधा जाता है उसमें जो है टाई ऑफ प्रोटेक्शन का जो वर्ड है वो एसोसिएटेड है। अच्छा, ये कौन से मंथ में होता है, तो ये हिंदू कैलेंडर का पांचवा मंथ जो है, जिसे श्रावण सावन के जो मंथ कहते हैं, फिफ्थ मंथ जो होता है हिंदू कैलेंडर का, उस महीने में जो है ये फेस्टिवल को जो है ऑर्गेनाइज किया जाता है, यानी फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है। एक क्वेश्चन बहुत बार आता है कि हिंदू कैलेंडर का, हिंदू मंथ का सबसे पहला मंथ का नाम क्या है, तो सबसे पहला जो मंथ का नाम है वो है चैत्र। तो चैत्र जो है ये हिंदू कैलेंडर का सबसे पहला मंथ है। तो जो रक्षाबंधन है वो कौन सा मंथ में आया था, तो सावन, जो सावन का जो महीना है, सावन मंथ के जो है यानी हिंदू कैलेंडर का पांचवा जो महीना है सावन मंथ में, उसमें जो है रक्षाबंधन के फेस्टिवल्स जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। इसमें जो है टाई ऑफ प्रोटेक्शन जैसा शब्द जो है इसके साथ में जो है वो जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें पांचवा नंबर क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि 2021 में 19 साल की उम्र में Won the silver medal, silver medal जीता गया किसमें, वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में। तो इस चारों में से कौन है जो 19 साल की उम्र में जो है क्या सिल्वर मेडल यानी सेकंड पोजीशन आया है किसमें, वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में है। इसका नाम है अंशु मलिक, ठीक है, इसका नाम क्या है, अंशु मलिक। ये जो है 57 जो है केजी कैटेगरी में ये जो है अंशु मलिक जो है 57 जो है केजी में, वुमेन्स केजी में ये अ, खेलती है, ठीक है। ये पहला इंडियन वुमन है, ये पहला इंडियन वुमन है जो सिल्वर मेडल जीता है किसके अंदर में, world championship, world championship in the women's category, यानी वुमेन्स डिवीजन में ये पहला जो है, अ, बनी है जो कि सिल्वर जो है मेडल जीत के लाई है किसमें, अ, वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप के अंदर में, यानी वुमेन्स के अंदर में, ठीक है। और हम लोग को मालूम है कि जो है जितने भी जितने खिलाड़ी है, जितने भी जो कुश्ती करने वाले और जितने भी रेसलिंग से बिलोंग करते हैं, ज़्यादा मोस्टली जो है हरियाणा से बिलोंग करते हैं। और अंशु मलिक भी जो है किस स्टेट से बिलोंग करती है, तो ये भी जो है हरियाणा से बिलोंग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग मूव करते हैं। देखिएगा छठा नंबर क्वेश्चन क्या बोला है, dash emerge as the poorest state as per the first ever multi dimensional poverty index, यानी एमपीआई बोल के होता है, जिसमें मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स होता है, जिसको कौन जो है प्रिपेयर करता है, वो करता है नीति आयोग, ठीक है, नीति आयोग प्रिपेयर करता है, जिसमें जो है 2021 की रिपोर्ट के हिसाब से जो है मल्टी पॉवर्टी इंडेक्स में जो है सबसे पुअरेस्ट स्टेट यानी सबसे खराब स्टेट कौन है, तो उसमें देखिएगा सबसे जो खराब स्टेट का नाम आया है वो है बिहार। तो 2021 में नीति आयोग ने एक सर्वे किया था जिसका नाम है एमपीआई यानी मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी, यानी गरीबी का जो सूचकांक है उसमें जो है सबसे जो है खराब जो है पुअरेस्ट स्टेट कौन है, सबसे जो है निचले स्तर का जो है कौन जो है राज्य आया है, तो उसका नाम है बिहार। तो बिहार से जुड़ा कुछ एक चीज़ देखिएगा। सबसे पहले बात तो बिहार के अंदर में सिर्फ एक ही नेशनल पार्क है, ओनली वन नेशनल पार्क है, जिसका नाम है वाल्मीकि नेशनल पार्क, ठीक है। तो बिहार के अंदर में ओनली वन नेशनल पार्क है जो कि है वाल्मीकि नेशनल पार्क। बिहार जो है पॉपुलेशन के हिसाब से कितने नंबर पे आता है, तो पॉपुलेशन के हिसाब से पूरे इंडिया के अंदर में तीसरे नंबर पे आता है। पॉपुलेशन के हिसाब से थर्ड नंबर पर जो है बिहार आता है। बिहार का कैपिटल क्या हो जाएगा, तो बिहार का कैपिटल हम लोग को मालूम है पटना। तो बिहार का अगर सीएम का नाम पूछे तो सीएम कौन है, तो हम लोग को मालूम है सीएम जो है नीतीश कुमार है। गवर्नर कौन है, तो राजेंद्र अर्लेकर जो है यहाँ का गवर्नर है, राजेंद्र अर्लेकर जो है यहाँ के गवर्नर है। अगर यहाँ के लेजिस्लेटिव काउंसिल की बात किया जाए तो उसमें कितना सीट है, पैंतालीस पचहत्तर सीट है। लेजिस्लेटिव असेंबली की बात की जाए तो उसमें कितना सीट है, दो सौ तैंतालीस सीट है। राज्यसभा की बात की जाए तो सोलह सीट और लोकसभा की बात की जाए तो चालीस सीट यहाँ पर लोकसभा में आता है। इस तरह से जो है पचहत्तर दो सौ तैंतालीस सोलह चालीस जो है यहाँ पर सीट होता है। तो बिहार में एक ही नेशनल पार्क है जिसका नाम है वाल्मीकि नेशनल पार्क, ठीक है, वाल्मीकि नेशनल पार्क। तो ये इंपॉर्टेंट है, पूछता है बिहार के अंदर में एक ही नेशनल पार्क है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बिहार इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पूछा the consumption of fix capital is also known as, यानी जो फिक्स कैपिटल का जो कंजम्पशन है इसको दूसरे क्या नाम से जाना जाता है। तो फिक्स कैपिटल होता क्या, ये समझ लीजिए पहले।
यानी देखिए कोई भी बिजनेस स्टार्ट करने से पहले हम लोग वन टाइम इन्वेस्टमेंट करते हैं, यानी कोई ऐसा सामान खरीदते हैं जिसको बार बार खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ता है, जिसको एक बार खरीद लिया वो जो है बहुत लंबे समय तक उस बिजनेस के में जो है बना रहता है। जैसे समझ लीजिए आपको बिजनेस स्टार्ट करना है तो बड़ा सा आपको फैक्ट्री लेना पड़ेगा, नहीं ज़मीन लेना पड़ेगा, तो ज़मीन क्या हो जाएगा, लैंड क्या हो जाएगा, आपको फिक्स कैपिटल पर आ जाएगा। अगर कोई चीज़ कोई फैक्ट्री खोल ले तो बड़ा से एक क्या लेना पड़ता है, मशीन लेना पड़ता है, तो मशीन क्या हो जाएगा आपको फिक्स कैपिटल पे हो जाएगा। तो इस तरह से लैंड हो गया, मशीनरी हो गया, बिल्डिंग हो गया, ये सब क्या पे आता है, ये फिक्स कैपिटल में आता है, जो एक बार आप उसमें जो है वन टाइम इन्वेस्टमेंट करते हैं और बहुत लंबे समय तक वो आपके बिजनेस में बना रहता है। ठीक है, इसे हम लोग बोलते हैं फिक्स कैपिटल, यानी बार बार आपको उसको खरीदने की जरूरत नहीं पड़ता है। तो फिक्स कैपिटल क्या होता है, ये हमेशा जो है डिप्रिसिएशन होता है। डिप्रिसिएशन का मतलब क्या होता है, जैसे लेट सपोज आप एक कार खरीदें, जो कि एक आ, कार खरीद लिए, या आप जो है आ, बड़ा सा ट्रक खरीदे हैं जो कि आपको जो है उस बिजनेस में इस्तेमाल होता है। अब ट्रक क्या होता है, हर साल जो है ट्रक में जो है कुछ उसका जो है टायर घसेगा, कुछ कुछ जो है ट्रक जो है ख़राब होगा। हो सकता है कि 10 साल के बाद ये ट्रक जो है अब इतना डैमेज हो गया कि अब ये जो है आप इसे यूज़ नहीं कर सकते। तो 10 साल के बाद में या इतना कंडीशन ख़राब हो चुका है कि आपको उसको बेचना पड़ेगा। तो जो आप जब खरीदें तो अगर इसके दाम मान लेते हैं 10 लाख रुपया था, तो अब लेकिन आपको उसे 10 साल में बेचने के बाद इसका दाम आपको 4 लाख रुपये में बेचना पड़ रहा है। तो ये जो 6 लाख रुपये जो आपको कमी हुआ, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिप्रिसिएशन, यानी घटना। क्या घटना, वैल्यू घट जाना। ठीक है, तो वैल्यू घटना। तो कुछ ऐसा फिक्स कैपिटल होता है, यानी जो मोस्टली जो फिक्स कैपिटल होता है जिसका जिसका वैल्यू जो है घट जाता है, यानी डिप्रिसिएशन हो जाता है। तो कंजम्पशन ऑफ फिक्स कैपिटल को हम लोग क्या बोलते हैं, डिप्रिसिएशन। यानी फिक्स कैपिटल को जो आप कंजम कर रहे हैं, जो इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी इस्तेमाल करने का मतलब आप उसका जो वैल्यू को घटा रहे हैं, यानी डिप्रिशिएट कर रहे हो, उसका जो वैल्यू घट रहा उसी को हम लोग क्या बोले, फिक्स कैपिटल का जो उपयोग बोल रहे हैं। यानी फिक्स कैपिटल को उपयोग का मतलब होता है उसके वैल्यू को घटा देना, यानी उसकी जो वैल्यू घट रहा है वही आपका कंजम्पशन ऑफ फिक्स कैपिटल हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ इस मूव करते हैं। तो देखिए 8 नंबर क्वेश्चन में क्या बोला था, वैदिक आर्यंस, यानी जो वैदिक आर्यंस थे वो रहते थे एक एरिया में जिसको बोला था सप्त सिंधु। ठीक है, यानी सात जो रिवर है जहाँ पर मिलता है, जहाँ पर गिरता है, उसको बोलता है सप्त सिंधु। ठीक है, वन ऑफ द रिवर, जिसमें से एक रिवर है जिसका नाम है झेलम। इसका क्या पूछा है, व्हाट इज द, यहाँ पे एंशिएंट हो जाएगा, what is the ancient name, यानी उसका जो है पुराना नाम या प्राचीन नाम क्या है वो पूछा है यहाँ पर, आपको बताना है। तो देखिएगा जो एंशिएंट नेम है किसका, झेलम का, तो वो कौन सा हो जाएगा, वो हो जाएगा वितास्ता। ठीक है, तो एंशिएंट नेम क्या है झेलम का, वितास्ता हो जाएगा। तो अब देखिए अस्किनी का अगर एंशिएंट नाम पूछा तो किसका हो जाएगा, चेनाब।
परुष्णी का अगर आंसर नाम पूछा जाए तो क्या हो जाएगा? रावी। और विपाशा का अगर पूछा जाए तो क्या हो जाएगा? ब्यास। ठीक है, अब अगर हम लोग जैसी बात कर रहे हैं कि वितास्ता के बारे में बात कर रहे हैं तो झेलम के अगर बारे में बात किया तो झेलम निकलता कहाँ है? तो झेलम निकलता है वेरीनाग स्प्रिंग से। और अगर इसको हम लोग बताया जाए कि इसकी मौत है कहाँ पर जाकर मिल जाता है, तो ये चेनाब रिवर पर यानी अस्किनी रिवर पर जाकर जो है ये मिल जाता है। अगर हम लोग झेलम की बात किया जाए तो झेलम की ट्रिब्यूटरी कौन है? तो झेलम की ट्रिब्यूटरी है नीलम रिवर और एक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है सिंध रिवर। ठीक है, सिंध रिवर, ये दो इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है जो कि क्वेश्चन में पूछा था, एक नीलम रिवर और एक सिंध रिवर। अगर हम झेलम रिवर की बात की जाए तो झेलम रिवर के सिचुएटेड कौन सा जो है सिटी है, तो श्रीनगर है। और झेलम रिवर से, झेलम रिवर के जो वाटर है उससे एक लेक बनता है जिसका नाम है उलार लेक। ये जो है उलार लेक कौन है? ये इंडिया के अंदर में लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। उलार लेक कौन सा है? लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है इंडिया का। ठीक है, ये इससे, ये किसके पानी से मिलकर बना है? तो ये झेलम रिवर से पानी बना है। झेलम रिवर को एक और नाम से रिवर से जाना जाता है जिसका नाम है हिडप्सस। ठीक है, ये जो है ये नाम कौन दिया था? ये नाम दिया था एंशिएंट ग्रीक के लोग। ग्रीक के लोग झेलम रिवर को हिडप्सस के नाम से जाते थे। और यहाँ पर एक लड़ाई भी हुआ था, किससे किसके बीच में लड़ाई हुआ था? तो 326 बीसी में लड़ाई हुआ था अलेक्जेंडर और पोरस के बीच में, जिसमें जो है अलेक्जेंडर की जीत हुई थी और पोरस की जो है और हार हो गई थी। इस लड़ाई को क्या बोलते हैं हम लोग? बैटल ऑफ हिडप्सस बोलते हैं, क्योंकि हिडप्सस रिवर के किनारे पे हुआ था इसलिए इसे बैटल ऑफ हिडप्सस भी बोलते हैं। ठीक है, तो इसमें कौन कौन हुआ था? अलेक्जेंडर और पोरस के बीच में हुआ था, जिसमें पोरस की हार हो गई थी और जो है अलेक्जेंडर की जीत हुई थी। अच्छा, झेलम रिवर की बात की जाए तो यहाँ पर एक डैम है, बहुत फेमस डैम है, उड़ी डैम। ठीक है, उड़ी डैम। और एक जो है एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम है Kishan Ganga hydro electric power project. Kishan Ganga hydro electric power project भी जो है इसी जो है झेलम रिवर के पर बना है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट। तो इस तरीके से जो है आ, जो झेलम रिवर है उसकी पुराना नाम क्या है? तो वितास्ता इसकी पुराना नाम है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर इंग्लिश के आंसर चार हो जाएगा और हिंदी में भी इसका आंसर चार हो जाएगा, यानी वितास्ता, झेलम रिवर का पुराना नाम वितास्ता। तो नौ नंबर क्वेश्चन पे अगर हम लोग पहुंचेंगे तो नौ नंबर क्वेश्चन में देखिएगा, चोला जो है एडमिनिस्ट्रेशन, चोला जो किंगडम था उसके एडमिनिस्ट्रेशन में जो है सभाएं होती थी, असेंबली होती थी। तो villages which were inhabited predominantly by the Brahmans, तो ब्राह्मण्स जो है उस सभा में बैठते थे, उस सभा को क्या बोला जाता है? तो देखिए जो सभा होती थी यानी गांव में जो सदन होता था, ठीक है, तो तीन तरह का यहाँ पर सदन होता था। एक सदन होता था ब्राह्मण लोग करते थे, यानी ब्राह्मण की असेंबली बोल सकते हैं हम लोग। एक होता था कॉमन विलेजर्स की असेंबली और एक होता था ट्रेडर्स की असेंबली।
तो ब्राह्मण की जो असेंबली करता था उसको हम लोग क्या बोलते थे, उसको हम लोग बोलते थे सभा। और जो विलेजेस लोग करते थे उसको हम लोग बोलते थे उड़, और ट्रेडर्स जो करते थे उसको बोलते थे हम लोग नगरम। ठीक है, तो सभा जो थे, थे जो असेंबली, तो ब्राह्मण लोग अगर असेंबली करते थे, जो वहाँ के बड़े लोग जो थे, तो उसे हम लोग बोलते थे सभा। जो इस क्वेश्चन का आंसर होगा तो ये सभा हो जाएगा। ठीक है, तो और जो विलेजेस लोग थे उसको बोलते थे उर, और जो ट्रेडर्स थे उसको बोलते थे नगरम। अगर हम लोग जो है चोला एडमिशन की बात करें तो चोला एडमिशन का जो फाउंडर कौन है, तो विजय आला, विजय आला जो है इसके फाउंडर है। और इसके कैपिटल की बात की जाए तो इसकी कैपिटल है तंजोर। चोला एडमिशन में 9 प्रोविंसेस थे, यानी पूरा एडमिशन चोला जो है अपने किंगडम को 9 प्रोविंसेस से बांटा था, यानी एक प्रोविंस को हम लोग क्या बोलते थे, मंडलम्स। ठीक है, हर प्रोविंसेस को क्या क्या जाना जाता था, तो मंडलम्स के नाम से जो है प्रोविंसेस को जाना जाता था। अगर हम लोग चोल, चोला एडमिनिस्ट्रेशन की बात किया जाए तो इसमें दो तरह का ऑफिशियल्स होता था, एक हायर ऑफिशियल्स और एक लोअर ऑफिशियल्स। हायर ऑफिशियल्स को क्या बोलते थे लोग, वो लोग बोलते थे पेरुंतरम। हायर ऑफिसर्स को लोग पेरुंतरम के नाम से जाना जाता था और लोअर ऑफिसर्स को लोग सेरुंतरम, ठीक है, सेरुंतरम के नाम से जाना जाता था। तो हायर ऑफिसर्स को लोग पेरुंतरम और जो लोअर ऑफिसर था उसको सेरुंतरम के नाम से जाना जाता था। टाइगर यहाँ की जो है एम्बलम होती थी, टाइगर जो थी यहाँ की जो है एम्बलम जो है इस, इसकी होती थी, चोला किंगडम की एम्बलम होती थी। ठीक है, तो इस तरीके से जो है चोला एडमिनिस्ट्रेशन जो है की सभाएं को जो असेंबली थे ब्राह्मण्स के, उसके हम लोग क्या बोलते थे, सभा बोलते थे। लास्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग मूव करते हैं और लास्ट क्वेश्चन में क्या बोला है देखिए, which of the following state is not a part of the Tapi basin. Tapi जिसको हम लोग नॉर्मल ताप्ती भी बोलते हैं, ताप्ती रिवर। बेसिन क्या होता है, बेसिन का मतलब होता है जैसे एक रिवर यहाँ पर आ रहा है, एक रिवर चल रहा है, अब ये रिवर जो है बहुत सारे स्टेट से होकर गुजर रहा है, बहुत सारी जगह से होकर गुजर रहा है। एक जो है उसकी ट्रिब्यूटरी सहायक नदी यहाँ पर आके मिला, एक सहायक नदी यहाँ पर आके मिला, एक सहायक नदी यहाँ पर आके मिला, एक सहायक नदी यहाँ पर आके मिला, और ये हो सकता है कि ये जो है इसकी डिस्ट्रीब्यूटिव भी जो है अलग अलग जगह पर जाकर फैल गया। तो बेसिन क्या होगा, उसकी सहायक नदी या उसकी डिस्ट्रीब्यूटी जहाँ जहाँ जिस जगह पर आके मिला वो सारे एरिया को हम लोग क्या बोलेंगे, बेसिन बोलेंगे। ठीक है, तो बेसिन का मतलब समझ में आ गया, यानी उसकी सहायक नदी या उसकी डिस्ट्रीब्यूटरी और या मेन रिवर जिस जगह से आएगा उस सारे एरिया को मिलाकर हम लोग क्या बोल देंगे, उसे बेसिन बोलते हैं। इसको हम लोग कैचमेंट एरिया भी बोलते हैं, कैचमेंट एरिया यानी कहाँ तक उसके जो है पानी फैला हुआ है। तो ताप्ती रिवर का यानी तापी रिवर का बेसिन इन चार में से कौन स्टेट पर नहीं है। तो देखिएगा, तो अगर तापी रिवर की बात करें तो ये मुल्ताई एक मध्य प्रदेश में जगह है, मुल्ताई, मुल्ताई फॉरेस्ट रिजर्व है, मुल्ताई से जो है एक मध्य प्रदेश की जगह है एमपी, वहाँ से ये निकलता है और निकलने के बाद ये कहाँ पर चले जाता है, तो ये महाराष्ट्र में चले जाता है।
महाराष्ट्र के बाद में ये गुजरात में पहुंचता है और गुजरात में जगह है गल्फ ऑफ खंबात। ये गल्फ ऑफ खंबात में जो है, गल्फ ऑफ खंबात से होते हुए ये जो है अरबियन सी में जाकर गिर जाता है। तो अगर इसकी हम लोग मौत की बात की जाए तो मुल्ताई हो जाएगा, और, ए, सोर्स की बात की जाए तो मुल्ताई हो जाएगा, और इसकी मौत की बात की जाए यानी कहाँ जाकर गिरता है तो Arabian Sea, Gulf of Khambhat, Arabian Sea हम लोग कह सकते हैं। ये जो है, ये जो ताप्ती रिवर है ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, यानी ज़्यादातर जो रिवर है नॉर्थ इंडिया की या साउथ इंडिया की वो ईस्ट से निकलता है और ये जो है वेस्ट की तरफ आता है, ठीक है। लेकिन ये जो है ये वेस्ट से निकलता है और ईस्ट की तरफ आता है, इसी के लिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर बोलते हैं। तो वेस्ट फ्लोइंग रिवर में से जैसे सबसे जो सेकंड लार्जेस्ट रिवर है ये, तो फर्स्ट कौन है, तो नर्मदा जो है वेस्ट फ्लोइंग रिवर में से, नर्मदा जो है वेस्ट फ्लोइंग रिवर में से जो है सबसे बड़ा रिवर माना जाता है। तो वेस्ट फ्लोइंग में जो सेकंड जिसके नाम, नाम आती है वो ताप्ती रिवर के नाम आती है। तो नर्मदा ऊपर की तरफ होता है, नर्मदा ऊपर की तरफ होता है और नीचे की तरफ जो है ताप्ती बहती है। बीच में है सतपुड़ा रेंज भी आता है, यानी सतपुड़ा रेंज के ऊपर नीचे में ये दो नदी जो है दोनों जो है, अ, बहती है, ठीक है। तो ये तीन स्टेट से होकर गुजरती है। इसी के लिए जो, इसी के लिए, अ, सतपुड़ा जो है और नर्मदा एक साथ बहती है, दोनों एक दूसरे के पैरेलल बहती है, बीच में एक रेंजेस आता है, सतपुड़ा जो है पहाड़ आता है। इसी के लिए सतपुड़ा को हम लोग the twins of the Narmada भी बोलते हैं, यानी नर्मदा की जुड़वा भी बोलते हैं, the twins of the Narmada भी बोलते हैं। किसे, ताप्ती रिवर को हम लोग बोलते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा कौन इसका जो है ताप्ती रिवर का बेसिन नहीं है, तो मध्य प्रदेश से निकलती है, फिर महाराष्ट्र में जाती है, फिर गुजरात में होकर जाती है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान जो है ताप्ती रिवर से कोई कनेक्शन नहीं है, कहीं भी उसका जो है वाटर जो है राजस्थान में नहीं पहुंचता है। तो इसका आंसर हो जाएगा राजस्थान, इसका आंसर हो जाएगा। तो इसी तरह से हम लोग जो है 10 क्वेश्चन किए हैं।